ओस। इस कविता में कवि ने ओस की खूबसूरती का वर्णन किया है। प्रभात की बेला में घास पर, फूल पत्तों पर और वन उपवन में हर ओर ओस बिखरी हुई है। कवि ने भिन्न भिन्न उपमाएँ देकर ओस का बहुत ही मनोहारी वर्णन किया है। हरी घास पर बिखेर दी हैं ये किसने मोती की लड़ियाँ, कौन रात में गूंथ गया है ये उज्जवल हीरों की कड़ियाँ। जुगनू से जगमग जगमग ये कौन चमकते हैं यों चमचम, नभ के नन्हे तारों से ये कौन दमकते हैं यों दमदम। लुटा गया है कौन जौहरी अपने घर का भरा खजाना, पत्तों पर फूलों पर पग पग बिखरे हुए रतन है नाना। बड़े सवेरे मना रहा है कौन खुशी में यह दिवाली, वन उपवन में जला दी है किसने दीपावली निराली। जी होता इन ओस कड़ों को अंजलि में भर घर ले आऊँ, इनकी शोभा निरख निरख कर इन पर कविता एक बनाऊँ।
सोहनलाल द्विवेदी।